नमस्कार आप देख रहे हैं नेशिन न्यूज और मैं हूरितांभरा आपके साथ शुरू करते हैं आज की बुलेटिन कटिहार में नकली सिमेंट का कारोबार धडले से चल रहा है बताया जा रहा है कि खराब हो चुके सिमेंट को लेकर सिमेंट कारोबारी फिर से सिमेंट को तयार कर ब्रांडेट कंपनी के बोरे में डाल कर बेच देते हैं लोगों ने आरोब लगाते हुए कहा कि ये सारी खेल पुलिस प्रशासन की मिली भगत से हो रही है जिससे घर बनवाने वालों में डर बना हुआ है क्योंकि अगर ये खराब सिमेंट मकान की उप्योग में लाया गया तो मकान में दरार आ सकते हैं पुराने माल में फिर रिपेकिंग करके सिमेंट किसी ब्रांडेट कंपनी का सिमेंट ला करके सिमेंट बेजता है लोग जानता है कि ब्रांडेट समान लेना है या अच्छी समान लेने के लिए बजार में जाता है इनों पहुचने के बाद अगर उसके साथ धोखा होता है तो एक के समझ सकते हैं कि बहुत बड़ा छलावा है जो अपने मेहनत से मजदूरी से मोतिहारी में निगरानी विभाग ने क्लर्क को रिश्वत लेते हुए गिरफतार किया है आपको बता दे कि निगरानी विभाग की टीम ने शुक्रवार को सिक्षा विभाग के डीपियो कार्याले में पधास थापित क्लर्क सुजीत कुमार को 15,000 रुपे का रिश्वत लेते के रंगे हाथ गिरफतार कर लिया है बताया जा रहा है कि संग्रामपुर थाना के दरियापुर मदर्सा में पदा स्थापित उर्दू सिक्षक मुहम्मद गुलाबी दिन से वेतन की निकासी के लिए 15,000 रुपे की मांग की थी उसी क्रम में डियस्पी सुरेंद्र कुमार अर जी इस मामले की विस्तरत जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सनवदाता धननजे जुर चुके हैं धननजे क्या कुछ अपडेट है अभी तक इस मामले में जी ये मोतिहारी में डीपियो करजाला जो है उसमें एक प्रदस्थातित सुजित कुमार कलर कहें जिनके द्वारा ये बेतन निकासी के लिए रिश्वत में 15,000 रुपे की मांग की गई थी और इसकी सिकायत कानी दिवाग को दी गई थी ये सुच्जा के सत्यापन में दस अदस्ये तीम के द्वारा शापे मारी किया गया है और 15,000 रुपे नगद रिश्वत के साथ कलरक सुजीत कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया है कि जी तमाम जानकारियों के लिए शुक्रिया धननजे